हलो दोस्तो वेलकम तू स्टड यूनिवर्स मद्यप्रिदेश की नंबर वन चैनल फॉर डेली करेंट अफेर के इस प्यूडियो में आपका स्वागत है दोस्तो एक हजार क्वेशन की सीरिज का यह चौथा पार्ट हम आप तक लेकर रहे हैं इससे पहले तीन पार्ट आ चु कर सकते हैं आपकी कुरिज भी हम देखती रहते हैं दोस्तो चलते हैं क्वेशन नंबर फस्ट पर पहला क्वेशन है विस्व का एक मात्र सूर्य 21 जून को 90 डिगरी पर लंबत कहां होता है तो इसका सही ऑफशन है उज्जयन में उज्जयन एक मात्र इस्थान है दुनिया क जहां पर सूर्य 21 जून को 90 डिगरी लंबत होता है दोस्तो अब बात आईए उज्जयन की तो कुछ इंपोर्टेंट फेक्ट आपको उज्जयन के बारियों बता दें दोस्तो उज्जयन को प्राचिन काल में अबंति का या उज्जयनी के नाम से जाना जाता था राजा बि 12 साल में उज्जयन में ही लगता है तो यह कुछ इंपोर्टेंट फेक्ट थी उज्जयन की बारिये में आपको याद रखने है नेस्ट कोशन है पंचायत इस्तरवर पंचों और सरपंचों को हटाने का अधिकार जनता को देने वाला परतम राच्च कौन सा है तो इसका सही English medium वाली हैं वो यहां से वीडियो का option देख के आप पढ़ सकते हैं next question है मद्रेपृटेश में परेटन नगरी के नाम से किस जिले को जाना जाता है जिसका सही option है शिप्पुरी को अब बात आई है शिप्पुरी टो कुछ important फेक्ट आपको शिप्पुरी जिले के बारें ब भारत का प्रथम सौर चलेट टेलीफोन एक्सेंज शुपूरी में ही लगाया गया है। अथा के नाम से किस जले को जाना जाता था। अब बात आईए रिवा की तो कुछ इंपोर्टेंट फेक्ट आपको रिवा के बारें बता दें। जो चचाई है, वह भी दीबा में इस्थित है, इसके अलावा बहुटी और केपटी जल प्रपाद भी रीबा में ही इस्थित है, दोस्तों कुछ और important fact आपको बता दे, ठाक और रणमत सह स्टेडियम भी रीबा में ही इस्थित है, त्योथर प्रातात्विक इस्थल यह भी रीबा में ही है, जिपसम रीबा में सबसे ज़्यादा प्राप्त किया जाता है, आम अनुसंधान केंद्र गोविंदगर रीबा में बनाया गया है, तो यह कुछ important fact थे रीबा की बारे में, आपको याद रखने हैं दोस्तों, इन मैंसे कोई सा भी एक question बनके आपके सामने दीखा जा सकता है, नेक्ट कोशन है, मध्यप्रदीश का राज की पुष्प कौन सा है, जिसका सही option है लिली, लिली मध्यप्रदीश का राज की नरत क्या है, जिसका सही option है राई, राई मध्यप्रदीश का राज की नरत है, यानि what is the state dance of महरा मध्यप्रदीश, इसका सही option नेस्ट कॉशन है मत्रदेश में बुंदेला बंस की स्थापना किस ने की थी तो रुद्र बुंदेला ने जो उर्चा में इस बंस की स्थापना की गई थी तो आपको याद रखना है उर्चा में बुंदेला बंस की स्थापना की गई है कल्चुरी बंस की राजधानी कौन सी रही है तो तिरपुरी जिसे हम बर्दवान में जवलपुर की नाम से जानती हैं यह कल्चुरी बंस की राजथानी रही है और इसके संस्थापक थे कृष्ण राज तो यह जिसका सही ओफशन है रानी अबंती भाईने रानी अबंती भाईने 1857 की करांती में मद्दप्रदेश की रामगड से बिद्रुह का नेतरत्व किया था मद्दप्रदेश की उत्तर की सीमा कौन सी नदी बनाती है जिसका सही ओफशन है चंबल नदी चंबल नदी और उत्तरप्रदेश के बीच चम्बाल नदी इस्थित है जो मद्धप्रदेश की उत्तर की सीमा बनाती है नेक्ट कॉशन है कैमूर भांडिर परवत स्रेणिया मद्धप्रदेश के किस जिले में है तो रीबा, सतना, पन्ना और चतरपुर इन चार जिलों में कैमूर भांडिर परवत स्रेणिया इस्थित है नेक्ट कॉशन है बेटवा नदी की सहायक नदी कौन सी है तो धसान, बीना और सिंध ये सभी बेटवा नदी की सहायक नदी है दोस्तो आपको बताते हैं बेटवा नदी मध्रवदी की राय से जिले से निकलती है नेक्ट कॉशन है, इंद और किस नदी की किनारी इस्थित है, जिसका सईोफ़िशन है, खान नदी की किनारी इंद और इस्थित है इसकी लंबाई 3170 मीटर है अब दूस्तु बात आईए सर्दा सरूवर बांध गी तो कुछ important fact आपको इसके बारी में बता दें जो सर्दा सरूवर बांध है इसकी opening date 2017 में की गई थी महरास्ट और गुजरात की यह बहुँ उद्देशिय परियोजना है तो इतना आपको इसकी बारी में याद रखना है एक और important fact दोस्तो ये भी है कि statue of unity जो है वह सर्दा सरूवर बांध से थोड़े ही नजदीक में है next question है देश का पहला eco paraton बिकास बूर्ड कब इस्थापित किया गया था तो इसका सही option है साथ उद्द्यान मदपदीश की जो साथ उद्द्यान है वह है tiger project में शामिल किये गए है next question है मदपदीश में कहाँ alcohol और carbon dioxide plant इस्थे थे तो इसका सही option है रतलाम रतलाम में alcohol और carbon dioxide plant इस्थे थे अब बात आईए रतलाम की तो कुछ important fact आपको रतलाम के बारें बता दे हुसेन टेकरी लाइलाज बीमारी के लिए प्रिसिद्ध है यह रतलाम में ही है रतलाम को सेब की नगरी के नाम से जाना जाता है यहाँ पर सबसे अधा सेब की पैदावार की जाती है राश्टी अंगूर अनुसंधान के इंद्र भी रतलाम में ही बनाया गया है रतलाम में पश्च्यम railway zone का छेत्रिय मुख्याला भी है तो यह कुछ important fact आपको रतलाम की बारे में याद रखने है next question है मद्यप्रदीश राज उद्योग निगम की इस्थापना कहां की गई है तो भूपाल इसका सही option है भूपाल में मद्यप्रदीश राज उद्योग निगम की इस्थापना की गई है दोस्तो वैसे तो आपको भूपाल की बारे में बहुत बार important fact बताए है लेकिन एक ब पहाडियों पर बसा है भूपाल, भूपाल को जीलों और पहाडों का शहर भी कहा जाता है, सरबादिक जनसंख्या गनतुए भूपाल में ही इस्थित है, भारत है भी इलेक्टोनिक लिमिटेड, 1960 में बिटेन की सहायता से बनाया गया था, आपदा प्रबंधन संस्थान भी भूपाल में ही बनाया गया है, देश का प्रथम मॉडल ब्लड बेंक की स्थापना हमीदिया अस्पताल में भूपाल में ही की गई है, विसो का सबसे बड़ा स्वर उजा सेयंत्र भी भूपाल में ही लगाया गया है, प्रदेश का पहला एनरजी पार्क भी भूपाल में ही बनाये गया था इंद्रा गांधी रास्टी अमानव संग्राले जिसे दोस्तो चार्ल्स कूरीया ने कोई बहुत से भवनों की भवन बनाये थे भूपाल में तो यह आपको इतने important factor भूपाल की बारे में याद रखने है next question है मत्यप्रदीश में सिसू लिंग अनुपात कितना है तो 918 बालिकाओं पर यानि 918 बच्चियों पर 1000 बालक है दोस्तो इसको आप इंगलिस में भी पढ़ सकते हैं आपके लिए ये सुविधा मैंने बहुत से वीडियो हो गए उनसे लानी शुरू कर दी है अगर आपको फसंद आता है तो हमें बताएं वरना दोस्तो आपको ये जो एक option के अलावा जो 4 option दिये रहते हैं वैसा आप वीडियो चाहते हैं तो हमें उसमें भी बताएं मैं आपको चाहर option की वीडियो में भी दे सकता हूँ वरना वन लाइनर question दोस्तो बहुत important होते हैं क्योंकि इसमें बहुत सार data एक साथ मिल जाता है इसकी अलवा accurate answer भी हम देख पाती है next question है 2011 की जणगरना अनुसार मत्यप्रदेश में साक्षर्टा दर कितने प्रतिशत हैं जिसका सही option है 79 दिसमभ तीन प्रतिशत यानि 69.3 प्रतिशत जो मत्यप्रदेश की साक्षर्टा दर है variety गयन किस शवित्र से प्रिसिद्ध गयन है जिसका सही option है बुढ़िलखंट बुढ़िलखंट का variety गयन बहुत प्रिशद है नेश्ट बात करती है मद्विदेश में सरजोसी सम्मान किस भाषा के लिए दिया जाता है जिसका सही उफ्षन है हिंदी में हिंदी में हिंदी भाषा के लिए सरजोसी सम्मान मद्विदेश की ओर से दिया जाता है ग्वालियर की दुर्ग को किस वर्ष बनवाया गया था तो दोस्तों 525 इसवी में लगवग इस इसवी में ग्वालियर की दुर्ग को बनवाया गया था नेश्ट है बेरुजगारी भत्ता देने वाला देश का पहला राज कौन सा है तो मद्यप्रदेश वह राज है जिसने देश में पहली बार बेरुजगारी भत्ता दिया था रेट क्लेफ लाइन भारत और किस देश के बीच इस्थत है जिसका सही option है पाकिस्तान पाकिस्तान और भारत के बीच रेट क्लेफ लाइन इस्थत है दोस्तों एक ट्रिक है जिससे मैंने आपको याद किया है वैसे आपको याद कराने के लिए बोलूँगा रेट केफ लाइन भारत और पाकिस्तान के बीच है जो मेग मोहन लाइन है वह है भारत और चीन के बीच है अब बात आई है पाकिस्तान की तो आपको कुछ important factor पाकिस्तान के बारे में बता दें पाकिस्तान की जो capital है वह है इसलामबाद और पाकिस्तान की जो largest city है वह है कराची यहां की जो रास्टी भासा है वह है English और उर्दू है इसके अलावा दोस्तो 14 अगस्त 1947 को इसको स्वतनतता प्राप्त हुई थी और एक important fact आपसे पूछा जा सकता है कि पाकिस्तान इसलामिक देश कब बना तो 23 मार्च 1956 को पाकिस्तान एक इसलामिक देश बना आपको उदा देए पाकिस्तान की जो प्रिसिडेंट है वह है आरिफ अलवी और पाकिस्तान की जो प्राइम मिनिस्टर है वह है इमरान खान एक और दोस्तो आपको important fact बता दे हमने पाकिस्तान की जो भी national symbol है यानि रास्टी प्रती के उनके बारे में वीडियो किया है आप आप वहां से जाकर वीडियो को देखें पाकिस्तान अफगानिस्तान का ये वीडियो एक साथ बनाया गया है इसमें सारे जितने भी national symbol है उनके बारे में बताया गया है ये वीडियो बहुत important है दोस्तो वहां से आपको एक नाई question आपके exam में देखने को मिल जाएगा तो आ अलावा जो भी आने वाले वीडियो होंगे उनमें हम current affair का ये portion रखने वाले हैं तो पहला question है रविद्ना टैगूर साहत पुरुषकार 2019 किसे दिया गया है तो राणा 10 गुपता को साहत जो रविद्ना टैगूर साहत पुरुषकार है वह इन्हें दिया गया है और इनका उ सांची का स्थूप कितने रुपए के भारती नूट पर अंकित है तो ये एक बहुत important question है दोस्तू आपको याद रखना है 200 रुपए के नूट पर मत्यप्रदेश का सांची का स्थूप है वह बनाया गया है आपको जैसे की पता है सांची का स्थूप विश्व धरूहर इस का स्थूप दोसों के नूट पर बनाया गया है और ये एक important fact है दोस्तो आने वाले किसी भी exam में आपको ये देखने मिल जाएगा अब बात आई ये शैडोल की तो कुछ important fact आपको शैडोल की बारे में बतादे एसिया की सबसे बड़ी कोईला खदान सुहागपूर शहडोल में ही इस्थित है यूरिनियम खनेजवाला राज्य का एक मात्र जिला है शहडोल जिले दोस्तो रिलाइंस गुरुप द्वारा मीथियन गैस सेयंतर भी शहडोल में ही लगाया गया है एसिया की सबसे बड़ी कोल फिल्ड सुहागपूर शहडोल में ही खोली गई है तो इतना आपको शहडोल की बारे में याद रखना है नेश्ट कोशन है किस राज ने गौ अभ्यारन की इस्थापना की है जिसका सही ओफ्षन है मद्धिप्रदीश मद्धिप्रदीश राज में गउ अभ्यारन की स्थापना 2019 में की गई है नेश्ट कोशन मद्धिप्रदीश के बर्तमान में नए राज निर्वाचन आयुक्त कोन है तो इसका सही ओफ्षन है बीपी से हैं बीपी सह मद्धिप्रदेश के राज निर्वाचन आयुक्त है देश का पहला कारवन मैनेजमेंट सर्टिफाइड एरपूर्ट के से बनाया जा रहा है तिसका सही ओफ्षन है देवी अहलावाई हूलकर एरपूर्ट जो इंदोर में स्थित है इसे देश का पहला कारवन मैनेजमेंट सर्टिफाइड एरपूर्ट बनाया जा रहा है नेश्ट है किस दूद संग ने प्लास्टिक को रोकने और पर्यावरण हेतू मद्धिप्रदेश प्रदूशन नियंतरम बोर्ट के साथ समझोता किया है जिसका सही ओफ्र सांची दूद ने प्लास्टिक को रोकने और पर्यावरण को स्वख्ष बनाने के लिए मद्धिप्रदेश प्रदूशन नियंतरम बोर्ट के साथ समझोता किया है नेस्ट कोशन है रास्टिय कूडू प्रतियोगिता 2019 में मद्धिप्रदेश ने कुल कितने पदक जीते हैं तो इसका सही ओफ्रदेश पदक 84 पदक मद्धिप्रदेश ने जीते हैं रास्टिय कूडू प्रतियोगिता 2019 में जिसमें 41, 19 रजत और 24 कांश से पदक है नेश्ट है 8 degree channel भारत के मिनी कोई और किस देश के बीच इस्थित है तो दोस्तों इसका सही option है माल दूइब माल दूइब के बीच भारत और माल दूइब के बीच 8 degree channel इस्थित है और भारत का कौन सा एरिया है तो यह है मिनी कोई मिनी कोई और माल दूइब के बीच 8 degree channel इस्थित है अब बात आईए माल दूइब की तो आपको कुछ important factor माल दूइब की बारे में बता दे माल दूइब की capital है माले और यहां की जो president वह है एबरा है मुहमत सूलै यहां की जो chief justice है वह है अहमत अडान है तो इतना आपको माल दूइब की बारे में याद रखना है नेस्ट question है 9 degree channel कहां इस्थित है तो मिनी कोई और लक्षदीब के बीच 9 degree channel इस्थित है दोस्तो यह दोनों भारत के ही छितर है मिनी कोई और लक्षदीब इन दोनों के बीच 9 degree channel इस्थित है यह exam में पूछ जाने वाला सबसे ज़्यादा important question है आपको याद रखना है तो दोस्तो यह था हमारा आज का वीडियो आप इस वीडियो को ज़्याद चाल लाइक कीजे शेर कीजे और चैनल को subscribe जरू कीजे ऐसे वीडियो दोस्तो आप तक आते रहते हैं और इसके अलावा यह हमारा चौथा पार्ट था इसके तीन पार्ट आचुके हैं आप उन्हें जाकर देखिए वो भी बहुत interesting पार्ट हैं आपको इन वीडियो मैंसे एक नाएक question देखने को exam में जरूर मिलेगा तो दोस्तो आप मारे चैनल को subscribe जरू कीजिए तो आज के लिए बस अतना ही नमस्कार, have a nice day